शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। समुद्रपुर तहसील के मानगांव में किसान के गोठे को करीब रात के एक बजे के वक्त अचानक आग लगने से गोठे में रखा साहित्य जल के खाक हो गया है। किसान का करीबन तीन लाख रुपयों का नुकसान हुआ है। प्राप्त जानकारी के अनुसार मानगांव यहाँ के सुधाकर राव वर्घने इनके गोठे को अचानक आग लग गई। देखते देखते आग ने रौद्र रूप धारण करके पूरा गोठा अपने काबू में ले लिया। रात का समय होने से आग की ओर किसी का ध्यान नहीं गया। आग की लपटें दिखी तब गांव वालों के ध्यान में आते ही गांव वालों ने उसकी तरफ रुख किया। आग को काबू में करने के लिए गांव वालों ने काफी प्रयत्न किए, लेकिन आग काबू में नहीं आ रही थी। तब अग्निशमन दल को पाचारण किया गया, लेकिन अग्निशमन दल का वाहन घटनास्थल पर आने तक देरी हो चुकी थी, जिससे गोठे में रखे हुए 250 सिंचन के पाइप, बैलगाड़ी, जानवरों का वैरन, खेती उपयोगी साहित्य जल के खाक हुआ है। इस आग में किसान सुधाकर राव वर्घने इनका तीन लाख रुपयों का नुकसान हुआ है। पहले ही corona के कारण किसान हवालदिल हुआ है। अभी कुछ ही दिनों में खेती का हंगामा आने वाला है। तब इस आग में किसान का गोठा जल के भस्मसात हुआ है। तब किसान के सामने अब बड़ा आर्थिक संकट निर्माण हुआ।